हेलो दोस्तों, मैं railway employee शिवशंकर तिवारी स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel exam warriorsbegins में। दोस्तों, बहुत दिनों बाद ये वीडियो बना रहा हूं क्योंकि इसके पहले मैं काफ़ी ज़्यादा जो भी ज्वाइनिंग की प्रोसेस थी और इस तरह की चीज़ों में बिजी था और टाइम शेड्यूल जो है वो सही से नहीं कर पा रहा था। फाइनली आज मैंने काफ़ी समय बाद ये वीडियो डाली है, डेफिनेटली आपको पसंद आएगी। और यहाँ पर जो मैं बताने वाला हूँ आपको अपनी पहली सैलरी को लेकर के डेफिनेटली एक क्रेज़ होता है और एक क्यूरोसिटी होती है डेफिनेटली कि क्या कितना आएगा, है ना। तो इस चीज़ को लेकर के काफ़ी सारे लोगों में रहता है। बहुत सारे जो हमसे बाद में आने वाले हैं या फिर अपने साथ के भी जो हैं, तो उन लोगों की भी काफ़ी ज़्यादा क्यूरियोसिटी थी कि इस चीज़ के बारे में बताया जाए कि जो सैलरी आई हुई है डेफिनेटली फिफ्टी के से अधिक आई हुई है, ठीक है। और वो मैं बताऊंगा क्या क्या चीज़ें हैं, कितने दिन की है और किन किन चीज़ों को ऐड किया गया, basic D A H R A allowance वगैरह जो भी हैं, क्या क्या चीज़ें मिल करके ये इतनी सारी सैलरी जो है हम लोग को इकट्ठे आई है। डेफिनेटली बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। जो सैलरी हमने पहले अपने अकाउंट में जीरो जीरो देख रहे थे, जो कि नया अकाउंट था मेरा, और उसमें जब इतनी ज़्यादा सैलरी आई तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। तो आप सभी लोगों को दिखाऊंगा अपना पे स्लिप क्या है, उसमें क्या क्या चीज़ें दी गई हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो ज़रूर आप लोग इसे लाइक करिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब जो कंटिन्यूसली वीडियो मैं लेकर के आता रहूँगा अपने वर्किंग को लेकर के कि जहाँ पे मेरा स्टेशन पे जो पोस्टिंग हुई है, यहाँ पर पॉइंट्समैन की जो वर्किंग है वो किस तरीके से हो रही है, है ना, अच्छा है या नहीं अच्छा है, कंफर्टेबल है, किस तरह की चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा। इसके अलावा और भी जो बेसिक जानकारियाँ होती हैं, अदर्स जो एग्ज़ाम हो रहे हैं, उन सभी चीज़ों को लेकर के अब धीरे धीरे जो है सारी चीज़ें लेकर के मैं यहाँ पे आने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और आपको बताता हूँ कि यहाँ पर हमारी जो पे स्लिप है उसमें क्या-क्या चीज़ें दी गई हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये मेरा पे स्लिप है। यहाँ पर आप देखिए N C R Allahabad division pay slip for the month of July, ठीक है। इसे थोड़ा जूम कर लेते हैं तो आप देखिए इसको आपको क्लियरली दिखाई दे देगा, ठीक है। और ये जुलाई मंथ का जो है वो पे स्लिप है। और आप, आपको पता होगा कि हमारी जो ज्वाइनिंग वगैरह हुई थी वो उसकी सारी डिटेल जो है इसमें दी गई रहती है। आप देख सकते हो यहाँ पर जुलाई 2023 के लिए वेतन पर्ची लिखा गया है, क्रम संख्या यहाँ पे दिया जाता है जो कि आपका जो है एम्प्लॉय आईडी नंबर होता है यही वाला, ठीक है। फिलहाल यहाँ मेरा नेम लिखा गया है, डेजिग्नेशन जो है पॉइंट्समैन और बी और डिपार्टमेंट ऑपरेटिंग और स्टेशन जो मेरा अलॉटमेंट हुआ है वो बी आर जी यानी कि बरगट, ठीक है। ये मेरा स्टेशन है। इसके अलावा जो है बिल यूनिट यहाँ पे दिया जाता है। बिल यूनिट होता है जो इस सेक्शन में जो भी स्टेशन होते हैं इस बिल यूनिट से होते हैं और इसका एक डीलिंग क्लर्क होता है जो अलग-अलग बिल यूनिट के लिए अलग-अलग होता है, ठीक है। यहाँ पे आधार नंबर और इसके अलावा और वो जो चीज़ें दी गई हैं, mobile number, date of birth, ये सारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन दी जाती है। यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो आप देख लीजिए। यहाँ पे देखिए डेट ऑफ ज्वाइनिंग दिया जाता है। तो आपको मैं बता दूं कि 9 जून को हम लोग की ज्वाइनिंग हुई है। अब ये डेट ऑफ ज्वाइनिंग कौन सी है, काफ़ी सारा कन्फ्यूजन था, वही मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए 25 जो है मई को, ठीक है, हम लोग को बुलाया गया था डीवी के लिए, डिविजनल डीवी के लिए, ठीक है। और काफ़ी सारी जो डिविजनल डीवी की प्रक्रियाएँ होती हैं, H R M S I D वगैरह बनाने को लेकर के, डॉक्यूमेंट सबमिशन को लेकर के, उसमें काफ़ी ज़्यादा समय लग गया। तो हम लोग 9 जून को जो है ना वो स्टेशन पे रिपोर्ट किए थे। तो जिस डेट को हमने स्टेशन पे रिपोर्ट किया है उसी को डेट ऑफ ज्वाइनिंग यहाँ पे कंसीडर किया जाता है। तो ये आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है कि जिस दिन आपको डीवी, डिविजनल डीवी के लिए बुलाया जाता है या फिर जिस दिन H R M S I D बन जाती है वो आपका ज्वाइनिंग डेट नहीं होता है। ज्वाइनिंग डेट वो होता है जिस दिन आप स्टेशन पे रिपोर्ट करते हो और वहाँ पे स्टेशन मास्टर को अपना आ, मतलब कि अराइवल रिपोर्ट जो देते हो उसी दिन को डेट ऑफ ज्वाइनिंग कंसिडर किया जाता है। तो 9 जून को हमारा डेट ऑफ ज्वाइनिंग हो गया था। अब 9 जून के बाद हम लोग को जो है 9 जून को सैटरडे था, 10 को संडे, तो 11 तारीख से हम लोग की जो है वो ग्यारह नहीं बारह से, 9 को शायद फ्राइडे था, तो 12 से जो है यानी कि मंडे से हम लोग की ट्रेनिंग स्टार्ट हुई थी, ठीक है। तो ये भी देखना होगा कि जो सैलरी होगी क्या वो 9 से होगी या 12 से होगी। तो मैंने इसे कैलकुलेट कर लिया है, आपको बता दूं कि सैलरी जो होती है आई है हम लोग की वो 9 जून से ही आई हुई, जिस दिन से ज्वाइनिंग हुआ है, ठीक है। इसके अलावा ये जो है अपना पीएफ अकाउंट नंबर है, ठीक है। पीएफ अकाउंट नंबर आपको बता दूं कि आपका जो H R M S I D होता है उसमें पीएफ नंबर भी लिखा रहता है, लेकिन वहाँ पे कुछ नहीं लिखा रहेगा। ये आपका आई पास आईडी जहाँ पे होती है वो वाली नंबर ही आपकी पीएफ नंबर होता है, ठीक है। और इस तरीके से ये सारी चीज़ें लिखी हैं, बैंक का अकाउंट नंबर वगैरह, पैन, ये सब चीज़ें दी गई हैं। अब देखिए यहाँ पर जो है पूरा जो वेतन शुद्ध पे जो हमारा बना है वो चौवन हज़ार छः सौ रुपये बना है, आप देख सकते हो। और ये कैसे बना है, क्या क्या चीज़ें हैं वो आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो देखिए ये सारी इन्फॉर्मेशन है जो आपके सैलरी स्लिप में दी गई होती हैं और डेफिनेटली आपको ये समझना चाहिए कि इसमें जो जो चीज़ें दी गई हैं वो क्या क्या चीज़ें हैं और उनका क्या मतलब होता है, क्योंकि यहाँ पे इंश्योरेंस भी होता है, आप देख सकते हो इंश्योरेंस के कुछ चार्ज कटे जाते हैं, तो वो सारे इंश्योरेंस के लिए भी ये रिकवरी जो होती है वो की जाती है, तो उसका क्या मतलब होता है वो सारी चीज़ें यहाँ पे समझाएंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग यहाँ से कंसिडर करते हैं, देखिए यहाँ पे लिखा गया है लीव बैलेंस एज ऑन एक सात दो हज़ार तेईस, एक जुलाई, ठीक है, एक जुलाई 2023 तक लीव बैलेंस जो था वो हमारा बिल्कुल, मैंने कोई लीव वगैरह नहीं लिया था, एल पी नहीं लिया था, ठीक है, कोई भी इस तरह की छुट्टी ली नहीं थी, तो इसमें कुछ नहीं दिया गया है। ड्यूटी डेज 31 डेज दिया गया है, तो ऐसा लगता है जैसे कि ये जो चौवन हज़ार छः सौ उनतालीस रुपये है ना ग्रॉस पे, वो हमारा 31 दिन की सैलरी है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये मैं बताऊंगा कि क्यों नहीं है, क्योंकि जब मैंने भी देखा तो पे स्लिप पे जो है वो मंथ ऑफ जुलाई लिखा था और डेज 31 दिन लिखा था, तो मैं कंफ्यूज हो गया क्या इतनी ज़्यादा सैलरी मेरी एक ही महीने की 31 दिन की आई है क्या, ठीक है। तो वो भी समझेंगे ऐसा क्या, कैसे लिखा गया है। तो फिलहाल यहाँ पर देखिए जो सैलरी आई हुई है उसमें क्या क्या चीज़ें हैं। पहली बात तो बेसिक जो कि आपको पता है कि हम लोग का 1800 ग्रेड पे है, तो इसके लिए सैलरी जो है 18000 बेसिक होती है। अब इसमें जो देखिए arrear, arrears, areas of basic pay लिखा गया है, यानी बेसिक पे के एरियर, एरियर यानी कि जो पिछले मंथ की सैलरी होती है। डेफिनेटली ये जुलाई मंथ का सैलरी स्लिप है, जून का नहीं बना है।
तो जून वाला जो सैलरी है ना, ये बेसिक वही इसको ऐड करके यहाँ पर दिया गया है। अब ये कितने दिन का है, तो देखिए नौ से लेकर के अगर हम जून में जो बात करते हैं तीस दिन, तो ये पूरे कितने दिन होते हैं, तो ये होते हैं अगर बाईस दिन, ठीक है। तो ये बाईस दिन का बेसिक है, ये तेरह हज़ार दो सौ रुपये, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पे देखिए डियरनेस अलाउंस यानी कि डीए, डीए आपको पता है बयालीस प्रतिशत प्रतिशत जो है अभी के टाइम पे मिल रहा है। तो अठारह हज़ार का अगर बयालीस प्रतिशत करेंगे तो ये आ जाएगा सात हज़ार पाँच सौ साठ जो कि मिला है। फिर से एरियर्स डीएस लिखा है, एरियर्स डीए मतलब जो एरियर बेसिक पे है उसका बयालीस प्रतिशत जो है वो पाँच हज़ार पाँच सौ चवालीस वो यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें ऐड हुई हैं। अब आप देखिए हाउस रेंट अलाउंस जो दिया गया है, जो बेसिक है उसका टेन परसेंट यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। उसी तरीके से ये वाला जो एरियर्स है उसका भी arrear house around H R A जो है वो दिया गया है, यानी तेरह हज़ार दो सौ रुपये जो था वो बेसिक एरियर था जून का, तो उसी का दस प्रतिशत जो है यहाँ पे दिया गया है एक हज़ार तीन सौ बीस। तो आप देख सकते हो कि यहाँ भले मंथ ऑफ जून लिख, जुलाई लिखा गया है, इकतीस दिन लिखा गया है, लेकिन ये जो चीज़ें दी गई हैं ना वो जून को भी इंक्लूड करके दिया गया है, तभी इतनी ज़्यादा सैलरी आई हुई है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए कुछ ट्रांसपोर्ट अलाउंसेज मिलते हैं यहाँ पे देखिए, ठीक है, जो कि बारह सौ अठहत्तर ये एक महीने का ही है, ठीक है, क्योंकि जून का जो था हम लोग ट्रेनिंग पे थे और ट्रेनिंग पे का अलाउंस जो होता है वो पाँच सौ रुपये पर डे का मिलता है, ठीक है। तो वो अलग मिलेगा, जो आप उसको फॉर्म फिलअप करना होता है उसको मैंने भर के दे दिया है, वो कैसे फिल करना होता है, क्या चीज़ें डिटेल उसमें देती हैं, उसके लिए भी मैं वीडियो अलग से बना दूंगा, ठीक है। आप उसे कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसे ज़रूर इन्फॉर्म आपको कर दूंगा, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे तो ये हो गया ट्रांसपोर्ट अलाउंस, ठीक है। इसके अलावा एरियर ऑफ ट्रांसपोर्ट अलाउंस जो कि पिछले महीने का था वो नौ सौ सैंतीस रुपये मिला है। और एक जो ड्रेस अलाउंस होता है जो कि एनुअल होता है, ये जुलाई महीने में हर साल मिलता है और ये मिला हम लोग को पाँच हज़ार रुपये ड्रेस का, ठीक है, यूनिफॉर्म बनाने के लिए। तो इस तरीके से ये सारे अलाउंसेज जो और जो भी बेसिक वगैरह एडजस्ट जोड़ करके यहाँ पे टोटल होता है चौवन हज़ार छः सौ उनतालीस रुपये, ठीक है। अब इसमें कुछ कटौतियाँ रिकवरी भी होती हैं। अभी हम लोग का जो कि एनपीएस तो जमा कर दिए हैं फॉर्म वगैरह, लेकिन एनपीएस अभी कट नहीं रहा है। तो यहाँ पर जो है वो कटा जो है वो इंश्योरेंस के लिए कटता है, जो गवर्नमेंट है इंश्योरेंस करा देती है, नौ रुपये कटता है, ठीक है। और सी जी I S जो होता है वो यूनिट के हिसाब से कटता है। तो जो ग्रुप सी के कर्मचारी होते हैं, देखिए अभी लेवल वन को भी ग्रुप सी बना दिया गया है, इसलिए यहाँ पे तीस रुपये कट रहा है। दो दो यूनिट कटता है तो वो होता है तीस रुपये, एक यूनिट बराबर पंद्रह रुपये होता है, ठीक है, एक यूनिट बराबर पंद्रह रुपये होता है, दो यूनिट के लिए तीस रुपये यहाँ पे कटता है, जो कि एवरी सैलरी से आपका कटेगा, एवरी मंथ कटेगा। तो ये जो कटता है वो आपका एक इंश्योरेंस होता है, जैसे कि बाय the way कोई एक्सीडेंट हो जाता है, किसी भी तरह कोई अबनॉर्मलिटीज हो जाती है, तो उसके लिए इंश्योरेंस ये कटता रहता है। अगर कुछ ऐसा कुछ नहीं होता है तो रिटायरमेंट के टाइम पर इसका जो भी अमाउंट ऐड हुआ रहता है वो सब आपको यहाँ पे दे दिया जाता है, ठीक है। अग्रिम जो कटौती है वो किसी भी तरह की कुछ भी नहीं है। तो इस तरीके से जो मेरा नेट पे जो बन करके आया था वो चौवन हज़ार छः सौ रुपये आया था। डेफिनेटली इकतीस अगस्त इकतीस जो है जुलाई को ये आया था सैलरी, और मैं काफ़ी सुबह से ही वेट कर रहा था कि सैलरी आएगी नहीं आएगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डाउट में थे। पहली सैलरी थी, कुछ लोग कह रहे थे कि पता नहीं आएगा या नहीं आएगा। तो शाम को लगभग चार बज के पंद्रह मिनट पे मेरी सैलरी मेरे अकाउंट में यहाँ पे फ्लैश करने लगी और काफ़ी ज़्यादा हैप्पी हो गया था मैं देख करके, ठीक है। तो ये मोमेंट आपके भी लाइफ में डेफिनेटली आएगा अगर आप, अ, नए न्यूली एम्प्लॉयमेंट हो रहे हो अभी railway में, ठीक है, या फिर अभी आपकी सैलरी नहीं है तो डेफिनेटली आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आती है, एक दिन की भी सैलरी रुकती नहीं है, और जब आती है पहली बार तो उसका जो है अलग ही एक एक्सप्रेशन होता है। तो finally we all are very happy. हमारे सभी दोस्तों के यहाँ पर सैलरी जो है फर्स्ट मंथ की आ गई है। कुछ कुछ लोगों के थोड़े से कम आए हुए हैं, आ, क्योंकि उनको सिर्फ और सिर्फ जून महीने का मिला है, तीस हज़ार रुपये ऐसा कुछ मिला है। जो लोग बड़े जगहों पे हैं, मतलब बड़े स्टेशंस पे हैं, जैसे कानपुर सेंट्रल, उनकी सैलरी लगभग 58 और 59,000 के अप्रॉक्स में आई हुई है। वो डिपेंड कर रहा था उनका एच आर ए पे, क्योंकि हाउस रेंट अलाउंस जो होता है अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग लगता है एक्स वाई जेड सिटी के अकॉर्डिंग। तो इस वजह से थोड़ी बहुत ऊपर नीचे सैलरी आई थी, लेकिन सबकी सैलरी जो है वो आ गई है। तो ये सारी चीज़ें थी। कैसी लगी इन्फॉर्मेशन मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को लाइक डेफिनेटली करिए ताकि आगे जो वीडियो है भी आपको मिलती रहेगी, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप बने रहिएगा हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत। और एक चीज़ और, 15 अगस्त आने वाला है, इसलिए आप सभी लोगों को 15 अगस्त की ढेर सारी शुभकामनाएं। जय।